जैश्रिशाम प्रेमियू, जैश्रिबाला जी हर इनसान सोचता है कि उस पर शनी महाराज की कुद्रिश्टी कभी नहीं आने चाहिए हरुमान जी महाराज की कृपा से ये भी संभव है एक बार वन में हरुमान जी महाराज प्रभु राम की भक्ती में मगन थे तो शनी महाराज वहाँ प्रकट हुए और बोले बजरंग बली धर्ती पर जो भी रहता है उस पर मैं एक बार अपनी साड़े साती की नजर जरूर डालता हूँ अपनी कुद्रिश्टी जरूर डालता हूँ और साड़े साथ साल तक उसका पिछा नहीं छोड़ता हनमान जी बोले जिस पर राम की करपा होती है उस पर कोई कुद्रिश्टी का असर नहीं होता शनी महाराज को बहुत समझाया लेकिन वो नहीं माने शनी महराज जब नहीं माने तो हनुआन जी बोले ठीक है आप आजाईए लेकिन ये बताईए कौन से अंग पर कब तक रहेंगे तब शनी महराज बोले ढाई साल मैं व्यक्ति के सिर पर ढाई साल उदर में और ढाई साल पैरों में रहता हूं और इंसान से गलत कारे करवाता हूं हनुआन जी बोले ठीक है शनी महराज हनुआन जी के सिर पर जाकर बैठ दे है और जियो ही सिर में प्रवेश किया हनुआन जी के कुछ थोड़ी सी खुजली सिर में शुरू ही तो उन्हों एक बड़ा सा पहाड उठाया और सिर पर रख ल उसी प्रकार मैं भी अपने विवहार से विवश हूँ इसलिए मुझे ये करना पड़ेगा क्योंकि मुझे खुछली हो रही है मैं सिर पर पहाड रखूँगा तो शनी महराज दो चार मिनिट तो कुछ नहीं बोले फिर हनुआन जी ने एक और पहाड उठाया बड़ा सा फ फिर में शनी महराज ने हाज जोड़कर वंदना की कि है हनुआ जी महराज मुझे शमा कीजिये मैं आप पर ही नहीं जिस पर भी राम के करपा होगी और आपका नाम जो जबता होगा उस पर मेरी कूद्रिष्टी कभी भी असर नहीं करेगी तो प्रेमियों हनुमान जी महरा तम वात जातम नमा में आईए अनमान जी की शरण में रहें और खुश रहें सुकी रहें जाए शरी बाला जी जाए शरी शाम